सुप्रभात विद्यार्थियों, आप सब कैसे हैं? बच्चों, भारत में ऐसे अनेक वीर पुरुष हुए हैं जिनकी वीरता की कहानियाँ आज भी हमें प्रेरणा देती हैं। ऐसे ही वीरों में से एक था वीर अभिमन्यु। वह अर्जुन का बेटा था। वह भी अर्जुन के समान ही पराक्रमी था। तो बच्चों, आज हम नई संजीवनी से पाठ तेरह वीर अभिमन्यु के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम इसके नए शब्द देखेंगे। युद्ध कौशल, चक्रव्यूह, प्रवेश, वीरगति, दुर्योधन, युधिष्ठिर, सरहाना, दुशासन। पांडवों में सबसे वीर अर्जुन थे। उन्होंने युद्ध कौशल आचार्य द्रोण से सीखा था। आचार्य द्रोण पांडवों और कौरवों के गुरु थे। उन्हें अर्जुन से विशेष लगाव था। अर्जुन का बेटा था अभिमन्यु। वह भी अर्जुन की भांति वीर था। महाभारत का युद्ध चल रहा था। आचार्य द्रोण कौरवों की ओर से लड़ रहे थे। अर्जुन के सामने कौरव टिक नहीं पा रहे थे। कौरव बहुत दुखी थे। दुर्योधन ने आचार्य द्रोण को ताना मारते हुए कहा, आपका मन पांडवों के साथ है, इसी कारण आप ठीक से नहीं लड़ पा रहे हैं। आचार्य द्रोण को दुर्योधन की यह बात बुरी लगी। वे बोले, तुम मुझ पर दोष लगा रहे हो? मैं पूरी ईमानदारी के साथ लड़ रहा हूँ। यदि तुम अर्जुन को कहीं दूर ले जाओ तो मैं उसी दिन उनको हरा दूँगा। दूसरे दिन लड़ते लड़ते अर्जुन दूर निकल गया। द्रोण को मौका मिल गया। उन्होंने चक्रव्यूह की रचना की। पांडवों को चुनौती दे दी गई। चक्रव्यूह में घुसना केवल अर्जुन को ही आता था और वह वहाँ नहीं था। अर्जुन के बड़े भाई युधिष्ठिर परेशान थे। तभी अभिमन्यु ने प्रवेश किया। उसने सारा हालचाल पूछा। अभिमन्यु बोला, आप परेशान ना हो, मैं चक्रव्यूह में घुस जाऊँगा और कौरवों की सेना को तहस नहस कर दूँगा। फिर वह कुछ सोचकर बोला, मुझे चक्रव्यूह में घुसना तो आता है पर निकलना नहीं आता। यह कला मैंने माँ के पेट में सीखी थी। मेरे पिताजी ने मेरी माँ को व्यूह में घुसने का भेद बताया था, लेकिन मेरी माँ को बीच में ही नींद आ गई। पिताजी ने आगे बात नहीं की, इसलिए घुसना तो जान लिया पर निकलना नहीं जान पाया। उसकी बात सुनकर युधिष्ठिर बहुत खुश हुए। वह बोले, बेटा तुम व्यूह तोड़कर घुस जाना, हम लोग पीछे रहेंगे। उस समय अन्य कोई उपाय भी नहीं था। अभिमन्यु ने बड़ों के चरण छुए, वह रथ में जा बैठा। उसके आने की खबर सुनकर कौरवों की सेना में खलबली मच गई।
अभिमन्यु बिजली की तरह आया और चक्रव्यूह के अंदर जा पहुँचा। वह इतनी तेज़ी से भीतर घुसा कि पांडव पीछे रह गए। वह कौरवों की सेना को गाजर मूली की तरह काटने लगा। उसकी वीरता को देखकर कौरवों के होश उड़ गए। दुर्योधन की जान भी मुश्किल से बची। आचार्य द्रोण उसका रण कौशल देखकर उसकी सराहना करने लगे। आचार्य द्रोण का सपना टूट रहा था। अर्जुन को दूर ले जाने की चाल भी काम न आई। सब कौरवों ने मिलकर सलाह की। द्रोण ने कर्ण से कहा, अभिमन्यु को हराना कठिन है। तुम पीछे जाकर उसके धनुष की डोरी काट दो। कर्ण ने वैसे ही किया। उधर महारथियों ने उसके घोड़ों और सारथी को मार दिया। अभिमन्यु जरा भी नहीं घबराया। वह ढाल और तलवार लेकर लड़ने लगा। द्रोण कुछ सोचने लगे। तभी उन्होंने कर्ण को बुलाया। उसे एक चाल बताई। दोनों ने मिलकर उसकी ढाल और तलवार तोड़ दी। उसने रथ का पहिया उठा लिया और वह सिंह की तरह टूट पड़ा। कौरव सेना चकित थी। उसने दुशासन के दूसरे बेटे को धराशायी कर दिया। अब अभिमन्यु बुरी तरह थक चुका था। सभी कौरवों ने मिलकर उसे घेर लिया। उसी क्षण उस वीर ने प्राण त्याग दिए। उसने वीर गति पा ली। पांडवों में इस समाचार से शोक छा गया। अर्जुन पर तो मानो पहाड़ ही टूट पड़ा, लेकिन अभिमन्यु मरकर भी अमर हो गया। तो बच्चों, अब आप इस पाठ को अपनी पुस्तक में से ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे और समझेंगे। अब हम इसके शब्दों के अर्थ जानेंगे। सबसे पहले देखेंगे युद्ध। युद्ध का अर्थ होता है लड़ाई, वीरता, बहादुरी, धराशायी, धरती पर गिरा देना, कौशल, कला में निपुणता, सराहना, प्रशंसा, शोक, दुख, चक्रव्यूह, गोलाकार व्यू बनाना, सारथी, रथ हाँकने वाला, रणकौशल, युद्ध लड़ने में कुशलता। बच्चों, अब आप इस पाठ के नए शब्द और शब्दार्थ अपनी कार्यपुस्तिका में करेंगे। धन्यवाद।